लेकिन इन सबके बीच में संजीव, सवाल ये भी उठ रहा है कि ये जनता का समय है, जनता का पैसा है, संसद को सुचारू रूप से चलाना है, कुछ अहम बिल हैं उनको पास कराना है, बजट पर चर्चा होनी है, तो ये सब काम कब होंगे? विपक्ष अपनी रणनीति बनाने में भी जुट गया है, तो विपक्ष की भी तो कुछ जिम्मेदारी बनती है। अगर सत्ता पक्ष की है तो विपक्ष की भी जिम्मेदारी है।
देखिए, परंपरागत रूप से ये मानकर चला जाता है कि दरअसल सदन चलाने की जिम्मेदारी जो होती है वो सरकार की होती है और सरकार ऐसी स्थिति का निर्माण करती है सदन में जिसके तहत सदन चल सके। और इसे बहुत ही फेमसली पिछली सरकार में, यानी कि जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तब विपक्ष के नेता हुआ करते थे सदन में अरुण जेटली राज्यसभा में और सुषमा स्वराज लोकसभा में। उस वक्त इसे बड़े ज़ोर शोर से कहा जाता था और इसी बात को विपक्ष बार बार कोट करती है कि सदन चलाने की जिम्मेदारी सरकार की है। आज की तारीख में विपक्ष की मांग क्या है? आज मैं देख पा रहा हूं कम से कम पांच ऐसे प्रतिवेदन दिए गए हैं सभापति महोदय को राज्यसभा में और लोकसभा में कांग्रेस के सांसदों के द्वारा कि आप जो भी उपयुक्त नियम हैं उसका इस्तेमाल करते हुए ये तय करें कि इस मुद्दे पर चर्चा हो सके। लेकिन सरकार की तरफ से इस चर्चा के लिए बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं दिखाई जा रही है, बहुत ज़्यादा उत्सुकता नहीं दिखाई जा रही है। और सभापति ने भी इस चर्चा के लिए कल जैसे नामंजूर कर दिया था, आज भी कुछ वैसा ही रुख दिखाई पड़ रहा है। तो कुल मिलाकर ऐसा लगता है कि ये जो चर्चा ज़रूरी है इस बात को मानते हुए कि निवेशकों का पैसा इन्वॉल्व है, बहुत से बैंकों का पैसा इन्वॉल्व है और पूरे देश की अर्थव्यवस्था का सवाल है जो कि कहीं ना कहीं इस पूरी घटना चक्र में प्रभावित होती है। तो सबसे महत्वपूर्ण विषय ये है, इसीलिए चर्चा होनी चाहिए और इसके बाद ही बाकी की चर्चाएं हो सकती हैं। आप सही कह रही हैं, लंबित चर्चाएं हैं, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा होनी है और उसके बाद बजट पर चर्चा शुरू होनी है। लेकिन यहाँ विपक्ष को ये लगता है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा है, जिसमें सबसे ज़्यादा इमीडिएसी है, वो मुद्दा आखिरकार ये मौजूदा मुद्दा है। अगर इस पर चर्चा नहीं करवाती है सरकार तो इसका मतलब सरकार बैकफुट पर है। जी।
अगर चर्चा नहीं कर पा करवा पाती है या नहीं करती है सरकार तो सरकार बैकफुट पर है, ये संजीव त्रिवेदी बता रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.